नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं विवेक। REWA में शादी के दौरान एक अनोखी घटना देखने को मिली है, जिसमें दूल्हे के दोस्तों के द्वारा दुल्हन और उसकी सहेलियों के साथ अभद्रता करना भारी पड़ गया है। दुल्हन से छेड़खानी करने पर घरातियों ने पूरी बारात को बंधक बना लिया और सारी रात लाठी और डंडों के साथ बारात की पिटाई की। घटना REWA जिले के मऊगंज थाना इलाके के बनपाडर गांव की है। लड़की वालों का आरोप है कि बारातियों ने उनके घर की लड़कियों पर बताशे फेंके थे। इसके बाद जयमाला के दौरान दुल्हन को भी गलत तरीके से छूना शुरू कर दिया था। उधर दूल्हे के पिता ने लड़की वालों पर पचहत्तर हजार की लूट का आरोप लगाया है। पुलिस का कहना है कि लड़के की दिमागी हालत ठीक नहीं थी और विवाद की असली वजह वहां से शुरू हुई थी। फिलहाल दोनों पक्षों में समझौता हो गया है। आपको बता दें कि मनिकवार गांव के अमृतलाल यादव के बेटे प्रद्युमन यादव की बारात रविवार को शाम बनपाडर गांव आई हुई थी। शादी यमुना यादव की बेटी के साथ होनी थी। दूल्हे का पिता सोमवार की सुबह मऊगंज थाने पहुंचा। उसने पुलिस को जानकारी दी कि वह जैसे तैसे किसी तरह भागकर यहां पहुंचा है। लड़की वालों ने पूरी बारात को बंधक बना लिया है। हमारे साथ भी मारपीट की गई है। पुलिस जब मौके पर पहुंची तब लड़की वालों ने एक अलग ही कहानी उन्हें बताई। उनका आरोप है कि दूल्हे की दिमागी हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। वह भी जयमाल के दौरान अजीब हरकत कर रहा था। दुल्हन ने खुद शादी से इसके बाद इनकार कर दिया। दुल्हन ने कहा कि लड़के वालों ने हमें धोखे में रखकर यह पूरा रिश्ता तय किया था। इस मामले में एएसपी शिवकुमार वर्मा ने बताया कि लड़का मानसिक रूप से कमजोर है, इसलिए जयमाला के समय विवाद की स्थिति खड़ी हुई थी। दोनों पक्षों में फिलहाल समझौता हो गया है। अब किसी भी प्रकार की विवाद की स्थिति इन दोनों के बीच नहीं है। आपको बताएं कि मामला मानसिक तौर पर कमजोर दूल्हे के उसके दोस्तों ने उसे उठा कर ले गए और पूरी बारात को पैदल ही लौटना पड़ा। अमृतलाल का कहना है कि उसने पचहत्तर हजार की लूट भी की गई है। ये पैसा गाड़ी वाले और डीजे वालों को देना था। गाड़ी वाले अपनी गाड़ियां लेकर चले गए। इसके बाद पूरी बारात को पैदल ही वापस लौटना पड़ा। बहुत बहुत धन्यवाद।